बात करेंगे पुरुषों की अस्तित्व की। विज्ञान ने हमेशा हमें हैरान ही किया है, लेकिन इस बार विज्ञान ने एक ऐसा रहस्य सामने लाकर रख दिया है जिसने सभी को चौंका कर रख दिया है। एक नए शोध के अनुसार पुरुषों का वाई क्रोमोसोम लगातार सिकुड़ रहा है। क्या इसका मतलब यह है कि भविष्य में पुरुषों का वजूद खत्म हो जाएगा? आइए जानते हैं। एक नए अध्ययन ने मानव पुरुषों के अस्तित्व पर ही सवाल उठा दिया है। इस अध्ययन से यह दावा किया गया है कि वाई क्रोमोसोम जो पुरुषों की लैंगिक पहचान के लिए जिम्मेदार होता है, धीरे-धीरे सिकुड़ रहा है और इससे पूरी तरह से ये गायब होने का खतरा भी अब मंडरा रहा है। आइए विस्तार से जानते हैं कि वाई क्रोमोसोम क्या है और ये क्यों सिकुड़ रहा है। ग्राफिक्स पर एक नजर डालते हैं। क्या है वाई क्रोमोसोम, पहले ये जान लेते हैं। वाई क्रोमोसोम पुरुषों में पाए जाने वाला एक लैंगिक गुणसूत्र है। ये पुरुष के लक्षणों जैसे दाढ़ी, मसल्स और इसका विकास और पुरुष जननांगों के विकास के लिए जिम्मेदार होता है। महिलाओं में एक्स एक्स क्रोमोसोम होते हैं जबकि पुरुषों में एक्स वाई क्रोमोसोम होते हैं। वाई क्रोमोसोम का यही वाई पुरुषों को महिलाओं से अलग बनाता है। अब बात करेंगे कि वाई क्रोमोसोम क्यों सिकुड़ रहा है। हाल ही में ये रिपोर्ट में खुलासा हुआ है। हाल की एक स्टडी में ये पाया गया है कि वाई क्रोमोसोम समय के साथ सिकुड़ रहा है। वैज्ञानिकों का ये मानना है कि वाई क्रोमोसोम की सिकुड़ना लाखों वर्षों से जारी है। इसका कारण ये है कि वाई क्रोमोसोम में अन्य क्रोमोसोम की तुलना में अधिक तेजी से उत्परिवर्तन होते हैं और ऐसे में इसके अलावा वाई क्रोमोसोम में अन्य क्रोमोसोम की तुलना में कम जीन होते हैं, जिससे सिकुड़ने का खतरा बढ़ जाता है और ये लाखों सालों से होता रहा है। यही कारण है कि हर दूसरे घर में लड़कियों की पैदाइश ज़्यादा देखी जाती है और पुरुष कम पैदा हो रहे हैं। अब सवाल ये भी है कि क्या पुरुषों का वजूद खतरे में है? क्या पुरुष पैदा ही नहीं होंगे तो दुनिया कैसे चलेगी? ये भी एक सवाल है। वाई क्रोमोसोम के सिकुड़ने की खबर ने ये सवाल खड़ा कर दिया है कि क्या इसका मतलब पुरुषों के वजूद पर खतरा मंडरा रहा है? अगर वाई क्रोमोसोम गायब हो जाता है तो क्या पुरुष भी खत्म हो जाएंगे? वैज्ञानिकों का ये कहना है कि वाई क्रोमोसोम के पूरी तरह से गायब होने की संभावना है। हालांकि ये प्रक्रिया लाखों वर्षों में होगी, यानी कि कई लाखों साल लगेंगे। अगर वाई क्रोमोसोम गायब हो जाता है तो मानव प्रजाति के अस्तित्व पर खतरा मंडरा सकता है। पुरुषों की लैंगिक पहचान और प्रजनन क्षमता पर इसका गहरा प्रभाव पड़ सकता है। वैज्ञानिकों का यह कहना है कि पुरुषों के विकास के लिए जरूरी वाई क्रोमोसोम सिकुड़ रहा है और हो सकता है कि भविष्य में पुरुष खत्म हो जाए। ये सुनने में भले ही किसी साइंस फिक्शन फिल्म की कहानी लगे, पर ये सच है। एक बड़ा डर है कि अगर ऐसा हुआ तो सिर्फ लड़कियां ही पैदा होगी। पुरुषों के वाई एक्स क्रोमोसोम उसके शरीर को नर बनाते हैं, लेकिन वाई क्रोमोसोम का लुप्त होना ये चिंता पैदा करता है कि क्या ये इंसानों की नई प्रजातियां बना सकता है। वैज्ञानिकों का ये मानना भी है कि अगर वाई क्रोमोसोम गायब हो जाता है तो मानव प्रजाति में एक नया लिंग निर्धारण प्रणाली विकसित हो सकती है। हालांकि ये प्रक्रिया बहुत जटिल होगी और लाखों वर्षों में ऐसा होगा। दरअसल कुछ सालों पहले एक रिसर्च हुई थी जिसमें ये पाया गया था कि कैसे चूहे की एक खास प्रजाति स्पाइनी जेट रेड जो है वो नर होने का फैसला करने वाला एक नया जीव उनमें विकसित हुआ था। पिछले 16 करोड़ सालों में इंसानों और प्लेटिप्स के अलग होने के बाद वाई क्रोमोसोम 900 से 55 जरूरी जीन खो चुका है, यानी हर 10 साल लाखों में यहाँ पर वाई क्रोमोसोम पांच जीन खो देता है। इसी रफ्तार से अगर चलता रहा तो अगले 110 साल लाख सालों में वाई क्रोमोसोम पूरी तरह से विलुप्त हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। सवाल ये है कि क्या धरती से गायब हो जाएंगे पुरुष? इस स्टडी से ये पता चलता है कि इंसानों के एक नए सेक्स डिटर्मिनिंग जीन विकसित हो सकता है। हालांकि ये इतना आसान भी नहीं है। एक नया सेक्स डिटर्मिनिंग जीन विकसित होने से खतरे भी हो सकते हैं। हो सकता है कि दुनिया के अलग-अलग हिस्सों में अलग-अलग तरह के सेक्स डिटर्मिनिंग जीन विकसित हो जाए, और अगर ऐसा हुआ तो हो सकता है कि 11 करोड़ साल बाद धरती पर या तो इंसान बचे ही ना, या फिर कई अलग-अलग तरह के इंसान पा जाए जिसमें नर और मादा होने का तरीका बिल्कुल ही अलग हो सकता है।